Hi friends, welcome back to Everstudy Classes. तो my dear friends, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारी 5 मिनट सीरीज में। और आज जो टॉपिक आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं वो जुड़ा है UGC NET Paper 1 higher education से। टॉपिक का नाम है QS World University Rankings 2021। तो my dear friends, आगे बढ़ने से पहले एक बार जल्दी से आपको हमारे कोर्सेज के बारे में भी बता देते हैं। तो पेपर 2 कॉमर्स और मैनेजमेंट के लिए हमारे पास जो कोर्सेज अवेलेबल हैं उनके नाम हैं unit snapshot notes, unit wise previous year papers solved with explanation, computer based test series designed on NTA pattern along with explanation, full video course for paper 2 covering videos, notes and MCQs, all above paper 2 courses combo which can be availed at a discounted price। और इसके अलावा अगर आपको केवल प्रैक्टिकल यूनिट्स में दिक्कत है तो उसका कोर्स भी आप अलग से परचेज कर सकते हैं। पेपर 1 जो कि जनरल पेपर है उसके लिए भी आप मिनी कॉम्बो पैक या फिर फुल कंप्लीट वीडियो कोर्स भी आप अवेल कर सकते हैं। तो my dear friends, अगर बात करें QS World University Rankings की, ये रैंकिंग्स हैं इंटरनेशनल लेवल पे यूनिवर्सिटीज को रैंक किया जाता है। एनुअल पब्लिकेशन है, हर साल ये रैंकिंग्स आती हैं और हमारी यूनिवर्सिटीज को रैंक्स यहाँ पे असाइन किए जाते हैं। QS World University Rankings 2021 को रिलीज किया गया था जून 2020 के अंदर। अब my dear friends, in rankings के अंदर हमारे तीन इंडियन इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो टॉप 200 के अंदर निकलकर आए हैं। तो टॉप 200 में हमारे इंडिया के तीन इंस्टीट्यूशंस हैं, आईआईटी बॉम्बे, आईआईएससी बेंगलोर और आईआईटी दिल्ली। तो ये बात हमें यहाँ पे ध्यान में रखनी है। However, not a single Indian institution got a position in top 100 universities of QS World University Rankings. तो टॉप 200 में तो हमारे यहाँ पे तीन इंस्टीट्यूशंस आ गए, बट अगर टॉप 100 की बात करें तो यहाँ पे my dear friends हमारा कोई भी इंस्टीट्यूशन नहीं आया, जो कि बहुत यहाँ पे शर्मिंदगी की बात है, चिंताजनक बात है कि टॉप 100 में हम अभी तक नहीं आ पा रहे हैं। चलिए, अगर क्यूएस रैंकिंग्स की बात करें तो सबसे पहले तो क्यूएस की फुल फॉर्म ही आपको बता देते हैं, आपको पता होनी चाहिए what is QS. QS का मतलब है क्विक ड्राली साइमंड्स। तो ये बेसिकली क्या है, एक leading global career and education network है जो ये रैंकिंग्स हमारी रिलीज करता है। एजुकेशन से जुड़ा हुआ, कैरियर से जुड़ा हुआ, प्रोफेशनल डेवलपमेंट से जुड़ा हुआ बहुत सारा काम करता है ये हमारा नेटवर्क, और रैंकिंग्स भी यही रिलीज करता है। रैंकिंग्स को रिलीज करने के लिए ये 6 पैरामीटर्स को कंसीडर करता है और उन सब की वेटेज जो है वो यहाँ पे अलग-अलग है।
जैसे एकेडमिक रेपुटेशन, इसे 40% वेटेज यहाँ पे दे रखी है। एम्प्लॉयर रेपुटेशन, एम्प्लॉयर्स कैसे देखते हैं उस इंस्टीट्यूशन को, उसको 10% वेटेज दे रखी है। फैकल्टी स्टूडेंट रेशो, इसे 20% वेटेज दे रखी है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि फैकल्टी बहुत कम है और स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा हैं। साइटेशंस पर फैकल्टी 20% वेटेज दे रखी है, तो ये डिनोट करता है कि हमारी फैकल्टी कितना रिसर्च से जुड़ी हुई है। इंटरनेशनल फैकल्टी रेशो को 5% रेटिंग दी है, क्या आपके इंस्टीट्यूशन में इंटरनेशनल फैकल्टी है? इंटरनेशनल स्टूडेंट रेशो को भी 5% रेटिंग दी है कि क्या आपके इंस्टीट्यूशन में बाहर के इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं या फिर नहीं हैं। तो my dear friends, इस रैंकिंग्स को जब हम देखते हैं तो इंडिया के कंटेक्स्ट में हमारे माइंड में कुछ कंसर्न्स आ जाते हैं। सबसे पहला कंसर्न तो यही है कि हमारा इंडिया बहुत बड़ा देश है, second largest in terms of population, but top 200 में हमारे केवल 3 एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस ही देखने को मिलते हैं। आईआईटी बॉम्बे जिसका 172 रैंक है, आईआईएससी बैंगलोर जिसका 185 रैंक है और आईआईटी दिल्ली जिसका 193 रैंक है। तो टॉप 200 में केवल यही 3 एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हमें यहाँ पे देखने को मिलते हैं। और चिंता की बात तो ये भी है कि यहाँ पे जो हमारे आईआईटीज और आईआईएससी हैं, अगर हम इनकी लास्ट ईयर की रैंकिंग देखें तो इनकी रैंकिंग में यहाँ पे गिरावट आई है, इनकी रैंकिंग में डिक्लाइन आया है। केवल जो हमारे नए आईआईटीज हैं गुवाहाटी और हैदराबाद के अंदर, उनकी रैंकिंग्स में इंप्रूवमेंट देखने को मिली है। यहाँ पे my dear friends, हमारी जो गवर्नमेंट की स्कीम है, सेंट्रल गवर्नमेंट की एक फ्लैगशिप स्कीम है, इंस्टीट्यूशंस ऑफ एमिनेंस स्कीम। यहाँ पे ये जो स्कीम है इसका टारगेट है कि हम, अ, टोटल 20 इंस्टीट्यूशंस, 10 पब्लिक सेक्टर के, 10 प्राइवेट सेक्टर के, इनको ग्लोबल लेवल पे कॉम्पिटिटिव बनाएं। बट यहाँ पे देखने वाली बात तो ये है, चिंता की बात तो ये है कि टॉप 1000 की अगर हम ग्लोबल लिस्ट देखते हैं तो उसमें हमारे इंडियन इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो लास्ट ईयर 24 थे, अब 21 हो गए, तो बढ़ने की बजाय ये घट गए। हालांकि सेंटर स्कीम्स लॉन्च कर रही है बट उसका भी कोई बेनिफिट होता यहाँ पे हमें नहीं दिख रहा। तो ये कंसर्न है कि क्या जो हम स्कीम्स लॉन्च कर रहे हैं वो असली में हमारे इंस्टीट्यूशंस के लिए, यूनिवर्सिटीज के लिए बेनिफिशियल हैं या फिर केवल वो पेपर पे ही बेनिफिशियल हैं। तो ये चीजें हमें ध्यान रखनी है और हमारे इंस्टीट्यूशंस को और इंप्रूव करना है ताकि हम इनकी रैंकिंग्स को फर्दर इंप्रूव कर सकें वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स के अंदर। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके लिए एक प्रैक्टिस क्वेश्चन है, आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए और अपने आंसर्स हमें कमेंट्स के थ्रू बताइए। हमें इंतजार रहेगा आपके कमेंट्स का।
तो thank you friends for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे जरूर से लाइक करना, हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लेना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना। तो आपकी कोई क्वेरी है आप हमें मेल कर सकते हैं, हमें अपडेट्स के लिए फेसबुक और टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, और अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो व्हाट्सएप या फिर कॉल भी कर सकते हैं, ये नंबर आपको यहाँ पे दिया है। और साथ ही साथ जो हमारी फ्री लर्निंग ऐप है Everstudy Classes की एंड्रॉइड ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल फोन्स पे, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और बाकी सभी डिटेल्स के लिए आप हमारी जो वेबसाइट है www.everstudy.co.in वहां भी विजिट कर सकते हैं। Thank you, take care.